तो युटे के प्राइब लाव्य वाविसे दोने फोन आपको 4G मिलते हैं आज इस वीडियो के अधर मैं आप लोग को बताने वालाओं की कौन सा आप लोग के लिए बेस्ट फोन रहने वाला मेंसे एंड दोनी फोन का प्राइज आप लोग कुछ 12,000 के आस पास का मिल जाता है वही पोग के फोन के अंदर आपको जो स्टाइटिंग वेरेंट मिलता है आपको 6GB के राइम 64GB के साथ मिलता है वहीं आपको मोटो के फोन के अंदर 4GB के राइम 64GB के साथ बेस्विएरंट मिल जाता है तो अधार चुकत बाएथ इस वीडियो अगा नंग जिन दो फोन का इस वीडियो करने वाले है उन दो फोन का नाम मैं आप लोगो लड़ी बता चुका हूं अगर आप लोगो वीडियो पसने है कि तो वीडियो को लाइक करते हैं चांगो सब्सक्राइब करना वीडियो को अपने फैंड का शेयर कर लेना उसके तो मुझे इंस्टाग्राम पर ही फॉलो कर लेना लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जागा तो आपकरते इस वीडियो को जली से स्टार्ट तो अभी सबसे पहले बात करते अपने Moto G32 के डिस्प्ले एंड डिसाइन की तो इस फोन में आपको मिलता है 6.5 इंचीज का फूल HD प्लस का IPS पैनल 90 हर्ट के हाई रिफ्रेश रेट के साथ पंच होल के साथ बैक साइड आपको प्लास्टिक की मिलते हैं बैक साइड में आपको आपको काफी तकड़ा एक्सपरेंस मिलने वाला है उसी के साथ फोन में इदर भी आपको सेम 90 हर्ट का रिफ्रेश रेड मिलता है पंच होल वगरा मिल जाती है बैक साइड आपको प्लास्टिक की मिलते है बैक साइड में आपको तीन क्यामरे मिलता हैं डिजाइन वाइस ए 32 के अंधर आपको बैकसेड में तीन क्यामरे मिलते हैं 50mp, 8即%. इस फोन में आपको बैकसेड में तीन क्यामरे मिलता है जाते है या फिर मुठकु बोल सकते है बस दो मेगा पिक्सल आपको क्यामरे शोट के लिए फोन से आप लोग Max Full HD के अंदर वीडियो रिकोर्ड कर सकते हैं और उसी के साथ आपको 16 Megapixel की Selfie मिलती है बात करते हैं प्रोसेसर की तो अपने Moto के फोन में आपको मिलते है Snapdragon 680 का प्रोसेसर जो आपको 6NM का प्रोसेसर मिल, Dr.Core का प्रोसेसर है Adreno 610 का आपको GPU मिलता है, वहीं अपने POCO M4 Pro के अंदर आपको Mediatek Helio G96 का प्रोसेसर मिलता है जो आपको 12NM का प्रोसेसर मिल, Dr.Core का प्रोसेसर है, Mali U57 का आपको GPU मिलता है यह चीज में price को consider करते हुए, बोल रहा हूं यह नहीं कि आप लोग सोच रहोगे, 12-13,000 में आपको अपको अच्छी मिल जाएगी उदर आपको कोई शिकायत नहीं होगी बट आपको जो efficiency अच्छी मिलेगा और जो आपको battery backup अच्छा मिल जागा, आपको motor के phone के साथ मिलेगा बट इसके अंदर यह है कि motor के phone में आपको IPS पना मिलता है, जो थोड़ा सा battery consumption जादा रखता है अपको 30W के fast charger box के अंदर मिलता है, अपने Pogo के phone के अंदर आपको 33W की fast charging का support मिलता है अपको 33W की fast charger भी आपको box के अंदर मिलता है बात करते हैं, अपने Moto G32 के कुछ extra features की तो इस phone आपको 3.5 home का jack मिल जाता है side mode to finger pins का मिल जाता है, face unlock का option मिलता है, stereo speaker मिलता है, 405 की आपको PPI मिल जाती है Android 12 out of the box मिल जाता है, near to stock Android मिल जाता है, नहीं कोई भी आपको फाल तुके bloat wires नहीं मिलेंगे एक आधे अगर आपको मिलते हैं, तो वो भी आप लोग इसली uninstall कर सकते हो उसी के साथ phone आपको 8.55 की thickness के साथ मिलता है, 184 gram का आपको phone मिलता है, dedicated card slot मिलता है, LPDR4X आपको एम टाइप मिलती है UMCP का storage टाइप मिल जाता है, wide world L1 का support मिल जाता है, panda glass की protection मिलता है, इधर आपको carrier aggregation का support नहीं मिलता है वहीं बात करते है, अपने Poco M4 Pro के कुछ extra features की, तो इस phone में आपको 3.55 का jack मिलता है, 1008 की big brightness मिलती है, डिस्प्ले वाइस काफी जादा हो भी phone है, इसके अंदर आपको screen to board ratio मिलता हो भी काफी तकड़ा मिलता है, पंच होल का size भी आपको personally मैं पता हूँ काफी जाद छोटा ह Redmi Note 10 Pro से तो छोटा नहीं है, वैसे छोटा है, अगर आप लोग price के साफ से देखते हो, 12.3000 के price के साफ से, तो काफी छोटा आपको पंच होल का size मिलता है, उसी के साथ phone आपको auto the box android एलाउन के साथ मिलता है, अभी तक तो android 12 आया या नी, बाग इदर आपको muay 13 मिल जाता है, पोको लोंचर मिल जाता है, उसी के साथ LPDR 4XRM टाइप मिलता है, फोसी के साथ 2.2 का storage टाइप मिलता है, फोन आपको 8.1 mm की थीकनेस के साथ मिलता है, 180 ग्राम का आपको phone मिलता है, गुलाग लास 3 की protection मिल जाते है, dedicated card slot मिलता है, side-motted finger paints का मिलता है, face unlock का option मिलता है, ear blaster मिल iPhone 4 Pro को buy करा था, तो मैंने इस phone को शायद 10,800 या 900 के price पर buy करा था, क्योंकि sale चल रही थी, and card वगरा पर भी कुछ बहुत तकड़ावला discount मिल रहा था, तो मैंने भाई 64GB की ROM बाई करी, 10,800 या 700 जो भी मतलब price था, ऐसी कुछ 11,000 टच नहीं हुआ था, under 10,700 या 800 ही था मेरे हि आप से तो, ऐसी कुछ price पर buy करा था, and moto के ओपर भी आप लोग कुछ discount वगरा मिल जागा, तो यह phone भी आप लोग को शायद 11,800 या 700 का मिल रहे है, क्योंकि first sale के अंदर card वगर अगर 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 आप लोग अपलाए करोगे, तो आप लोग को 12,000 का यह phone मिल जागा, Moto G32 या वैसे हाँ, अगर आप लोग की price gaming या आती है, अगर आप लोग बजटे 15,000 का, तो आप लोग Realme 9 5G SE की तरफ जा सकते हैं, वो phone भी काफी जादा हो भी, अभी आपको under 15,000 मिल रहा है, तो डेफिनिटल आप लोग उस वाले phone को consider कर सकते हो, अभी अपनी sales चाजरी है, तो का आप सुनना पसंद है, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में गेडी लगा सकते हैं, अगर आप लोग का कुछ भी डाउट है, तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे message कर दूँ, हापर मैं आप को उन्दी support reply कर दूँगा, अभी देखो, डिस्प्ले के अंदर आप लोग इंस्टॉल कर लोगे, तो काफी सही output आपको मिलता है, रेडमी का वैसे भी आपको प्राइस के साब से डिसेंड मिलता है, तो अधर भी आपको कोई शिकायत नहीं है, मोटो के साथ आपको थोड़ी सी camera के अंदर struggle करना पड़ता है, हर बार का ऐसा ही रहता है, वहीं बात कर अधर प्रोसेसर की, तो और अगर मेरे को को एक प्रोसेसर उठाना हो, तो मैं इदर पोक की तरफ जाओंगा, मेड़े टेहिलोची 96 की तरफ, बट हाँ, अगर मैं एफिशेंसी देख रहा हूं, तो डेफिनेटली भाई, मोटो के अंदर काफी तगड़ी है, एंड लगु सही है, बट बफरिंग बहुत गंदी होती है, जैसे ही भाई साथ मतलब रिकोर्डिंग में स्टार्ट कर देता हूं, उसके बाद तो बहुत गंदल हो जाता है, तो यह वाला सीन है, बाकि दो नई फोन के अंदर आपको 5000 में इसकी बैटरी मिलता है, बट अपना जो जो एफिशनसी मिलते हो, बैटर मिल जाती है, अगर आप लोग दोनी फोन को स्टैंडर हर्ट पर यूज़ करोगे, यानि कि 60 हर्ट पर यूज़ करोगे तो, उसके साथ आपको पोग के फोन के अंदर UFS 2.2 का स्टोरेश टाइप मिलता है, 180 ग्राम का आपको फोन मिलता है, अगर आप लोग गेमिंग करने हैं, अगर आप लोग ओर लोग ओर एक बैटर पैकेच यह, तब आप लोग अपने Poco M4 Pro की तरफ जाता है, अगर आप लोग अपने Poco M4 Pro की तरफ जा सकते हैं, तब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ के आपको इन दोनों फोन में से कौन सा फोन अच्छा लगा, आपको क्या कहना सोच रहे हैं, इन दोनों फोन के बारे में चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन बत अगर आपको वीडियो पस्केशन दो लाइक कर दो चाहिए, पस्क्राइब कर दो वीडियो को प्लेफ और शेर कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जागा, तो मिलते हैं अगल की किसी बड़ी आप वीडियो का अंदर तब तक के लिए, बाब बाई